नमस्कार, पेश है News Raftaar से। उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिलों में शुक्रवार को जुमे की नमाज के बाद हुई हिंसा के सिलसिले में अब तक 227 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। अपर पुलिस महानिदेशक कानून व्यवस्था प्रशांत कुमार ने बयान जारी करके बताया है कि इस संबंध में राज्य में 227 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इसमें प्रयागराज में अड़सठ, हाथरस में 50, सहारनपुर में 48, अंबेडकर नगर में 28, मुरादाबाद में 25 और फिरोजाबाद में 8 लोग शामिल हैं। इस बीच उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शनिवार को अधिकारियों को निर्देश जारी करते हुए कहा कि विगत दिनों प्रदेश के विभिन्न शहरों में माहौल बिगाड़ने के लिए हुए अराजक प्रयासों में शामिल समाज विरोधी तत्वों के खिलाफ कठोरतम कार्रवाई होगी। ऐसे असामाजिक लोगों के लिए सभ्य समाज में कोई स्थान नहीं है। उन्होंने कहा कि यह ध्यान रखें कि किसी भी निर्दोष का उत्पीड़न ना हो, लेकिन दोषी एक भी ना बचे। भाजपा के निलंबित प्रवक्ता नुपुर शर्मा द्वारा पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ विवादास्पद टिप्पणी को लेकर देश के कुछ हिस्सों में विरोध प्रदर्शनों के बीच पार्टी के सांसद pragya singh thakur ने नुपुर का समर्थन करते हुए कहा है कि अगर कोई हिंदू देवी देवताओं का अपमान करता है तो ऐसे लोगों को सच बताया जाएगा। भोपाल की सांसद प्रज्ञा ठाकुर की टिप्पणी के बाद मध्य प्रदेश में विपक्षी दल कांग्रेस ने भाजपा से स्पष्टीकरण मांगा है। प्रज्ञा ठाकुर ने कहा, विधर्मी अपनी गंदी मानसिकता से हमारे देवी देवताओं को बुरा भला बोलते हैं, फिल्मों के जरिए हमारे देवी देवताओं का अपमान करते हैं, हम चुप रहते हैं, हमें विरोध करना होगा, हम अपने देवी देवताओं के अपमान को कैसे सहन कर सकते हैं। जम्मू के चेनाब घाटी के कुछ हिस्सों में तनावपूर्ण स्थिति के मद्देनजर शनिवार को कर्फ्यू लगा दिया गया। अधिकारियों ने बताया कि पैगंबर मोहम्मद के बारे में की गई विवादास्पद टिप्पणी के विरोध में एक दिन के बंद की घोषणा की गई थी, जिसके परिणाम स्वरूप पीर पंजाल क्षेत्र में सामान्य जनजीवन प्रभावित रहा। इलाके में सांप्रदायिक तनाव को कम करने के प्रयास तेज कर दिए गए हैं। दोनों समुदायों के प्रमुख नागरिकों ने सरकार से इलाके की शांति भंग करने पर तुले शरारती तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का अनुरोध किया है। एहतियात के तौर पर भद्रवाह और किश्तवाड़ शहरों सहित कई इलाकों में ब्रॉडबैंड और मोबाइल इंटरनेट सेवाएं निलंबित हैं। झारखंड की राजधानी रांची में शुक्रवार को जुमे की नमाज के बाद भीड़ द्वारा की गई हिंसा तथा उपद्रवियों को नियंत्रित करने के लिए पुलिस द्वारा की गई कार्रवाई में घायल दो दर्जन लोगों में से देर रात दो लोगों की मृत्यु हो गई। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने बताया कि हिंसा में दो लोगों की मौत की खबर से पूरे शहर में तनाव व्याप्त हो गया, जिसके मद्देनजर रांची के बारह थाना क्षेत्रों में निषेधाज्ञा लागू कर दी गई है और पूरे रांची जिले में इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है। उन्होंने बताया कि राजधानी में बड़े पैमाने पर पुलिस और अर्धसैनिक बलों की तैनाती भी की गई है। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee ने शनिवार को दावा किया कि हावड़ा जिले में हुई हिंसक घटनाओं के पीछे कुछ राजनीतिक दलों का हाथ है। उन्होंने राज्य में दंगे भड़काने की कोशिश करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का वादा किया। उन्होंने पैगंबर मोहम्मद पर विवादास्पद टिप्पणी के संदर्भ में भाजपा के दो नेताओं पर कार्रवाई और इस मामले में शुरू हुए हिंसक विरोध प्रदर्शनों का जिक्र करते हुए सवाल किया कि पार्टी द्वारा किए गए पाप का खामियाजा आम लोगों को क्यों भुगतना चाहिए। इस बीच भाजपा की पश्चिम बंगाल इकाई के अध्यक्ष सुकांत मजूमदार को शनिवार को पुलिस ने हावड़ा जिले में कानून व्यवस्था की मौजूदा स्थिति का हवाला देते हुए हिंसा प्रभावित इलाकों का दौरा करने से रोक दिया। मजूमदार ने दावा किया कि पुलिस ने कोलकाता के उत्तर पूर्वी इलाके के न्यू टाउन में स्थित उनके आवास के बाहर अवरोधक लगा दिए जब वह हावड़ा जिले के लिए रवाना होने वाले थे। इस बीच राज्य सरकार ने हावड़ा में हुई हिंसा मामले पर कार्रवाई करते हुए हावड़ा के पुलिस कमिश्नर को हटा दिया है। आईपीएस प्रवीण त्रिपाठी हावड़ा के नए पुलिस कमिश्नर बनाए गए हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने शनिवार सुबह अटल सुरंग रोहतांग का दौरा किया। अटल सुरंग 10,000 फीट से अधिक की ऊंचाई पर दुनिया की सबसे लंबी सुरंग है। राष्ट्रपति कोविंद ने लाहौल स्पीति जिले की लाहौल घाटी में उत्तरी द्वार से सुरंग में प्रवेश किया और 9.2 किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद कुल्लू जिले के मनाली में सुरंग के दक्षिण द्वार पर पहुंचे। अटल सुरंग का दौरा करने के बाद राष्ट्रपति कोविंद ने इसके निर्माण पर प्रसन्नता व्यक्त की। उन्होंने कहा कि यह सुरंग देश के भविष्य से जुड़ी हुई है। देश में 103 दिन बाद कोविड-19 के एक दिन में 8,000 से ज्यादा नए मामले आने से संक्रमण के कुल मामलों की संख्या चार करोड़ बत्तीस लाख तेरह हजार चार सौ पैंतीस पर पहुंच गई है, जबकि उपचाराधीन मरीजों की संख्या बढ़कर चालीस हजार तीन सौ सत्तर हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के शनिवार सुबह आठ बजे तक के आंकड़ों के अनुसार बीते 24 घंटे में कोरोना वायरस के कुल आठ हजार तीन सौ उनतीस नए मामले दर्ज किए गए, जबकि 10 और मरीजों के जान गंवाने से मृतकों की संख्या बढ़कर पांच लाख चौबीस हजार सात सौ सत्तावन पर पहुंच गई है। उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन ने एक राजनीतिक सम्मेलन के समापन पर देश में हथियारों के निर्माण को दोगुना करने की घोषणा करते हुए इसकी वजह एक उग्र सुरक्षा वातावरण को बताया है। वहीं अमेरिका और दक्षिण कोरिया के अधिकारियों का कहना है कि उत्तर कोरिया एक और आसन्न परमाणु परीक्षण की तैयारी के साथ आगे बढ़ रहा है। आधिकारिक कोरियन सेंट्रल न्यूज एजेंसी के अनुसार किम ने आत्मरक्षा के संप्रभु अधिकारों के एक सही उपयोग के रूप में अपने हथियारों के विकास का बचाव किया और कहा कि सशस्त्र बलों और सैन्य वैज्ञानिकों द्वारा इसको आगे बढ़ाया जाएगा। जीसस फेरेरा ने 13 मिनट के अंदर चार गोल दागकर अमेरिका को कोनकाफाक नेशंस लीग फुटबॉल मैच में fifa ranking में 170वें स्थान पर काबिज ग्रेनाडा के खिलाफ शनिवार को 5-0 से शानदार जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई। इस 21 साल के खिलाड़ी ने शुरुआती मिनटों में गोल करने के कुछ मौकों पर चूकने के बाद तिरतालीसवें, चौवनवें और छप्पनवें मिनट में गोल कर हैट्रिक बनाई और फिर अठहत्तरवें मिनट में अपना चौथा गोल दागा। वैश्विक रैंकिंग में पंद्रहवें स्थान पर काबिज टीम के लिए एक अन्य गोल पॉल अरिओला ने बासठवें मिनट पर किया। अमेरिका में महंगाई मई महीने में चार दशकों के रिकॉर्ड स्तर 8.6% पर पहुंच गई है। गैस, खानपान और अन्य जरूरी वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि होने से अमेरिका में महंगाई काफी बढ़ गई है। अमेरिकी श्रम विभाग की तरफ से शुक्रवार को जारी आंकड़ों के मुताबिक मई 2022 में उपभोक्ता कीमतें एक साल पहले की तुलना में 8.6% बढ़ गई। इसके एक महीने पहले अप्रैल में उपभोक्ता कीमतें एक साल पहले की समान अवधि की तुलना में 8.3% बढ़ी थी। मुद्रास्फीति में इस तीव्र वृद्धि के लिए विमानों के टिकट से लेकर रेस्तरां के खाने तक के बिल जैसी हरेक उपभोक्ता वस्तुओं के दामों में हुई वृद्धि जिम्मेदार रही है। अमेरिका पिछले कुछ महीनों से लगातार उच्च मुद्रास्फीति की स्थिति से जूझ रहा है। खानपान और अन्य जरूरी वस्तुओं की कीमतें बढ़ने से एक अमेरिकी परिवार के लिए जीवन निर्वाह काफी मुश्किल हो गया है। इसकी सबसे ज्यादा मार अश्वेत समुदाय और निम्न आय वर्ग के लोगों को झेलनी पड़ रही है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।